Hello guys, my name is SRPay and welcome back to another case study with me. आज के केस से पहले कोई ज़्यादा बकवास नहीं करते हैं because it ties into so many things. यार ये केस बहुत ही ज़्यादा लंबा है, तुम लोगों ने वीडियो के लेंथ देख ही ली होगी। बस मैं इतना कहना चाहता हूँ कि चेक माई डिस्क्रिप्शन, मैंने उसमें अपना Instagram अकाउंट दे रखा है और मैंने अपने पॉडकास्ट का लिंक भी दे रखा है। So if you would like to listen to me while you do some work और जस्ट सोने से पहले Spotify पे, एंड अगर तुम लोग को मेरी निजी लाइफ देखनी है, <laughs> निजी लाइफ, अगर तुम लोग को मेरी लाइफ देखनी है कि मैं क्या करता हूँ, कौन कौन से मीम पोस्ट करता हूँ, तो go follow me on Instagram and go follow me on Spotify. Now with that out of the way, let's start with today's case. अगर एक फैमिली में कोई बीमार पड़ जाता है तो घर में सारे ही लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। घर के सारे लोग उस एक आदमी की देख रेख में लग जाते हैं एंड उन्हें तब तक चैन नहीं आता जब तक वो आदमी ठीक ना हो जाए। स्पेशली जो माँ होती है, अगर उनका बच्चा बीमार हो जाए तो उन्हें तब तक चैन नहीं आता जब तक उनका बच्चा पूरी तरीके से ठीक ना हो जाए। They will do everything for you. तुम्हें खिचड़ी बनाना, तुम्हारे पे बाम लगाना, तुम्हारे लिए गर्म पानी करना, एवरी लिटिल थिंग। और आज का केस भी एक ऐसी ही फैमिली का है। एक माँ जो अपने बच्चे की देखभाल करे, क्योंकि उसकी तबीयत खराब थी, तो वो अपने बच्चे की देखभाल के लिए पूरी जी जान से मेहनत करती है। She tries very hard to take care of her daughter. वो उसे बहुत ही ज़्यादा अच्छे अच्छे डॉक्टर्स पे दिखाने के लिए भी ले जाती है और पूरी कम्युनिटी के लोग इन्हें पसंद करते थे, इनकी हेल्प करते थे, इनसे सिंपथाइज करते थे। तो अगर ये लोग इतने ही प्यारे थे तो ऐसा क्या हुआ आखिर कि एक दिन इस माँ को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। So let's learn a little more about today's case revolving around Gypsy Rose. Claudine Blanchard Louisiana में पैदा हुई थी टू क्लॉड एंथनी सीनियर और एमा गिस्क्लेयर, और उसके चार सिबलिंग्स थे। बचपन से ही क्लॉडीन बहुत ढीठ थी। उसे जो भी चाहिए होता था वो अपने तरीके से ले ही लेती थी, और अगर कभी उसकी मर्जी से चीज़ नहीं होती थी तो वो चोरी करती थी रेबल बनने के लिए। जब क्लॉडीन 24 साल की थी तो उसकी मुलाकात हुई 17 साल के रॉड ब्लैंचर्ड से और दोनों में प्यार हो गया। और उसी साल क्लॉडीन प्रेग्नेंट भी हो गई थी, जिसकी वजह से रॉड और क्लॉडीन ने एक दूसरे से शादी कर ली थी। जब इन दोनों को ये चीज़ पता चला कि इनका बच्चा होने वाला है तो उन्होंने ऑलरेडी बच्चे का नाम डिसाइड कर रखा था। रॉड को गन्स एंड रोजेस जो बैंड था वो बैंड बहुत ही ज़्यादा पसंद था और क्लॉडीन को gypsy नाम बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता था, तो उन्होंने कंबाइन करके अपने बच्चे का नाम gypsy rose रखने का सोचा। लेकिन gypsy के पैदा होने से पहले ही रॉड ने क्लॉडीन को तलाक दे दिया, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग उसने क्लॉडीन से शादी तो करी थी but it was all for wrong reason. कुछ महीनों बाद 27 जुलाई 1991 में क्लॉडीन ने gypsy को जन्म दिया। पहले कुछ महीनों तक वो रॉड के साथ एक ही घर में रह रही थी, लेकिन फिर क्लॉडीन Gypsy को लेकर अपने पेरेंट्स के घर शिफ्ट हो गई। Gypsy के पैदा होने के बाद सब लोग बहुत खुश थे, स्पेशली रॉड। भले ही उसका और Claudine का रिश्ता खत्म हो चुका था, लेकिन वो हर तरीके से ट्राई करता था कि वो अपने बच्चे की लाइफ में, अपनी बेटी की लाइफ में, Gypsy की लाइफ में उसके साथ रह सके, उसकी लाइफ का एक पार्ट बन सके। लेकिन Gypsy का बचपन बिल्कुल भी इजी नहीं था। Gypsy जब बस तीन महीने की थी तब से ही उसकी लाइफ में जैसे कि उतार चढ़ाव होना खत्म ही नहीं हो रहा था। जब Gypsy तीन महीने की थी तो Claudine उसे हॉस्पिटल लेके गई क्योंकि Gypsy को सोने में प्रॉब्लम होती थी। Claudine को लगता था कि Gypsy को स्लीप एपनिया है, लेकिन काफी सारे टेस्ट होने के बाद डॉक्टर्स ने Claudine को कहा कि तुम्हारी बेटी को कोई भी ऐसी बीमारी नहीं है। लेकिन Claudine के दिमाग में she was hundred percent sure कि Gypsy को कुछ ना कुछ बीमारी है। She just could not figure it out कि डॉक्टर्स उसका विश्वास क्यों नहीं कर रहे हैं। वो अपनी बच्ची को सबसे ज़्यादा जानती थी, तो उसे पता था कि उसकी बच्ची को क्या क्या बीमारियां हो सकती हैं। बट अगेन Gypsy अगर बीमार है तो डॉक्टर्स उसकी माँ पे, Claudine पे भरोसा क्यों नहीं कर रहे थे। Claudine को पूरा यकीन था कि Gypsy को बहुत सारी बीमारियां थी जो क्रोमोसोमल डिसऑर्डर की वजह से हो रही थी। Claudine को लगा कि अगर डॉक्टर्स उसकी मदद नहीं करेंगे तो कोई बात नहीं, वो अपनी बेटी की केयर खुद कर लेगी। तो वो हर तरीके से Gypsy की हेल्थ का ध्यान रखती थी। जैसे जैसे Gypsy बड़ी होती जा रही थी, Claudine को ये चीज़ पक्का हो गया था कि मेरी बेटी मेंटली बहुत ज़्यादा वीक है। वो अपने उम्र के बच्चों के या फिर वो अपने स्कूल के बच्चों की तरह नहीं है। She was totally different. Now जैसे कि मैंने कहा कि Claudine अपने पेरेंट्स के घर में रह रही थी उस टाइम पर, तो Claudine के पेरेंट्स भी बहुत ज़्यादा खुश थे जब Gypsy उनके घर आई थी। Their life before Gypsy was not so amusing. तो जब उनकी पोती घर आई तो वो पूरा पूरा दिन अपनी पोती के साथ खेलते थे और उनका टाइम कब बीत जाता था उन्हें पता ही नहीं चलता था। तो एक बारी क्या हुआ, जब Gypsy सात आठ साल की रही होगी तो वो अपने दादाजी की मोटर बाइक चला रही थी और ये मोटर बाइक चलाते चलाते उसका एक्सीडेंट हो गया और इस एक्सीडेंट की वजह से उसके घुटने छिल गए। बस Gypsy व्हील चेयर यूज करने लगी थी क्योंकि उस एक्सीडेंट की वजह से अब उसकी रीढ़ की हड्डी और पैर काम नहीं कर रहे थे। इस बड़े एक्सीडेंट के पहले Gypsy को छोटी मोटी बीमारियां होती रहती थी, लेकिन जैसे ही वो व्हील चेयर पे आ गई उसकी ज़िंदगी मानो बद से बदतर होने लगी। वो अब स्कूल नहीं जा सकती थी, तो इसीलिए Claudine उसे होम स्कूल करती थी। Gypsy को हैरी पॉटर की बुक्स बहुत पसंद थी और उसने उन बुक्स को रीड करके ही एक्चुअल में इंग्लिश लिखना और पढ़ना सीखा था। Claudine के नेबर्स को Gypsy के बारे में पता था और उसकी तरफ उनकी बहुत सिंपैथी थी। रॉड भी अपनी बेटी की देखभाल के लिए Claudine को हर महीने पैसे भेजता था और बहुत सारे एनजीओज भी Gypsy की मदद कर रहे थे। तो इसी वजह से Gypsy अब उस एरिया में एक हाउस होल्ड नेम बन गई थी कि ऐसी ऐसी एक बच्ची है जो व्हील चेयर पे है, जो हमेशा बीमार रहती है और उसे ये सारी डिसेबिलिटीज़ हैं। Gypsy को लुकीमिया, अस्थमा, सीजर्स जैसी बीमारियां थी और उसे देखने और सुनने में भी तकलीफ होती थी, जिसकी वजह से वो बहुत सारी मेडिसिन्स खाती थी और इतनी मेडिसिन्स खाने की वजह से ही उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी बहुत ज़्यादा होते थे। इन्हीं साइड इफ़ेक्ट्स के चलते उसके सलाइवरी ग्लैंड्स भी निकाल दिए गए थे और तो और उसके दांत भी गिरने लगे थे। लेकिन इतने सारे स्ट्रगल के बाद, इतनी सारी बीमारियों से लड़ने के बाद भी कभी भी gypsy और उसकी मॉम क्लॉडीन ने हार नहीं मानी और ना ही उन्होंने अपने आप को कभी किसी से कम समझा। Claudine gypsy को बहुत सारे इवेंट्स में पार्टिसिपेट करवाती थी, चाहे वो ओलंपिक्स फॉर डिसेबल्ड हो या फिर रीडिंग इवेंट हो या फिर कोई पॉप कन्वेंशन हो। और इतने सारे इवेंट्स में पार्टिसिपेट करने की वजह से gypsy और भी फेमस हो रही थी अपने जज्बे और पर्सनैलिटी की वजह से। अगर आप gypsy की फ़ोटोज़ देखोगे तो आपको पता चलेगा कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। gypsy के सर पे बाल नहीं थे because of cancer treatment. उसके दांत गिर चुके थे, उसकी physical and mental development slow थी, वो बहुत ही वीक और फ्रेजाइल थी। कमजोरी की वजह से वो एकदम पेल हो चुकी थी, वो ठीक से देख भी नहीं सकती थी, जिसकी वजह से वो बहुत मोटे चश्मे पहनती थी। At such a young age asthma की वजह से वो ठीक से सांस नहीं ले पाती थी, इसीलिए 24/7 उसे ऑक्सीजन सिलेंडर का सपोर्ट की ज़रूरत होती थी और वो ठीक से खाना भी नहीं खा सकती थी, इसीलिए फीडिंग ट्यूब भी उससे अटैच था। ना तो वो भाग पाती, ना वो चल पाती, ना वो बाकी बच्चों के साथ खेल पाती, लेकिन इतना सब कुछ स्ट्रगल करने के बाद भी gypsy हमेशा स्माइल करती रहती थी, जिसकी वजह से वो लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आती थी। अगर कोई उसका नाम भी लेता था कम्युनिटी में तो सबसे पहले लोगों को gypsy की स्माइल ही याद आती थी। The first thought that came to their mind was her smile, not that she was disabled. लोग Claudine को भी बहुत ज़्यादा पसंद करते थे क्योंकि Claudine अब बस पूरा दिन सिर्फ gypsy को ही देती थी, उसका ध्यान रखती थी और ऐसा करने के लिए उसने अपनी नौकरी से भी रिजाइन कर दिया था। अगस्त 29, 2005 में लुइजियाना में हरिकेन कैटरीना हिट हुआ था। ये हरिकेन इतना स्ट्रांग था कि काफ़ी लोगों के घर डिस्ट्रॉय हो गए थे और उनमें से एक घर था Claudine और gypsy का। उनका पूरा घर उथल पुथल हो गया था और gypsy के सारे मेडिकल रिकॉर्ड्स भी डिस्ट्रॉय हो गए थे। तो हरिकेन कैटरीना हिट होने के बाद Claudine ने सोचा कि मैं अपनी बेटी को लेकर Missouri यूएसए चले जाती हूँ और वहां जाने के बाद Claudine ने अपना नाम D E E D change कर दिया था और Missouri के एनजीओ की वजह से वहां Claudine को, Claudine मतलब कि डी डी, तो वहां डी डी और gypsy को अब एक नया घर भी मिल गया था और इस घर को सभी लोग पिंक हाउस भी कहते थे। इतना ही नहीं, एनजीओ की हेल्प से gypsy बहुत बार डिज्नीलैंड भी गई थी। gypsy को ज़्यादा टाइम नहीं लगा Missouri में फेमस होने के लिए। वहाँ भी वो सबको पसंद आ रही थी और उनके नेबरहुड के हर घर को पता था gypsy की मेंटल और फिजिकल डिसेबिलिटीज़ के बारे में, जिसकी वजह से पूरा नेबरहुड डीडी की हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार रहता था। DD again is Gypsy's mom Claudine. Gypsy ने नेबरहुड में एक दोस्त भी बना ली थी जिसका नाम था अलिया वुडमैनसी। अलिया और gypsy अक्सर साथ में ही टाइम स्पेंड करते थे।
अलिया gypsy को अपने दोस्त से भी मिलाती। और तो और gypsy और अलिया इतने अच्छे दोस्त बन गए थे कि gypsy अलिया को अपने सारे सीक्रेट्स भी बताती थी। लेकिन मिजोरी जाने के बाद भी gypsy की हालत कुछ ज़्यादा ठीक नहीं हुई। डीडी मिजोरी के हर एक हॉस्पिटल में जाती थी लिटरली एवरी सिंगल डे, ताकि उसकी बेटी का इलाज बेस्ट तरीके से हो सके। और इसी वजह से ऑलमोस्ट हर हॉस्पिटल के डॉक्टर्स को gypsy और डीडी के बारे में पता था। gypsy और डीडी की लाइफ यूजुअल ही चल रही थी। कभी वो हॉस्पिटल के चक्कर काट रहे थे तो वो कभी एनजीओ के चक्कर काट रहे थे। पर इसका मतलब ये नहीं था कि वो दोनों साथ में कुछ मस्ती वाली चीज़ें नहीं करते थे। जैसे कि जून नाइन्थ की तारीख को उन दोनों ने सुबह डॉक्टर की अपॉइंटमेंट के बाद घर वापस आके एक प्लान बनाना शुरू करा। उन्होंने साथ में एक मूवी देखी, एक दूसरे का मैनिक्योर किया, उन्होंने साथ में डिनर किया और gypsy ने सोने से पहले Claudine को कहा कि मैं आपसे वादा करती हूँ, मैं हमेशा एक अच्छी बच्ची बन के रहूंगी। और ये कहकर दोनों अपने अपने रूम में सोने चले गए। पर इसके सिर्फ पाँच दिन बाद सो ऑन जून फोर्टीन्थ Claudine के या फिर डीडी के Facebook पेज से कुछ अजीब अजीब स्टेटस पोस्ट होने लग गए थे। पहला स्टेटस था that bitch is dead, और पांच मिनट बाद एक और दूसरा स्टेटस पोस्ट होता है, I slashed that fat pig and raped her sweet innocent daughter, her scream was so fucking loud, L O L. Now जितने भी लोग डीडी के Facebook पे फ्रेंड्स थे उन्हें ये पोस्ट पढ़ के, उन्हें ये स्टेटस पढ़ के बड़ा ही शौक लगा, क्योंकि ये चीज़ जो भी लिखा गया था ये डीडी के कैरेक्टर के बिल्कुल ऑपोजिट था। वो लोग जिस डीडी को जानते थे वो बहुत ही ज़्यादा लविंगली, बहुत ही ज़्यादा केयरिंगली सबसे बात करती थी। लेकिन फिर उन लोगों ने ये चीज़ रियलाइज़ करी कि पाँच मिनट बीत चुके थे और पाँच मिनट में ना उन्होंने gypsy को देखा और ना ही डीडी को। जैसे कि मैंने कहा, डीडी और gypsy पूरे नेबरहुड में सभी के दोस्त थे। तो जैसे ही लोगों को ये स्टेटस देख के थोड़ा सा गड़बड़ लगी, वो सीधा डीडी के घर के बाहर आ गए और उनमें से दो लोग थे, किम एंड डेविड। उन्होंने पहले घर पर नॉक किया और जब किसी ने भी दरवाज़ा नहीं खोला तो उन्हें लगा शायद हम कुछ ज़्यादा ही सोच रहे थे इस बारे में, डीडी का अकाउंट हैक हुआ होगा और डीडी gypsy को लेके हॉस्पिटल गई होगी, क्योंकि डीडी ऑलमोस्ट हर दूसरे दिन gypsy को लेकर डॉक्टर के पास ही जाती थी, you know checkups के लिए। तो ये चीज़ सोचकर सभी लोग अपने अपने घर वापस जाने ही वाले थे, पर तभी उनमें से एक आदमी ने नोटिस करा कि gypsy की गाड़ी, gypsy की मॉम की गाड़ी, सॉरी डीडी की गाड़ी पार्किंग लॉट में ही थी और डीडी बिना अपनी गाड़ी के कहीं नहीं जाती थी, स्पेशली जब उसे gypsy को गाड़ी में रखना होता था या फिर हॉस्पिटल ले जाना होता था तब। किम और डेविड की गट फीलिंग उन्हें कह रही थी कि यहाँ कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, तो इसीलिए डेविड ने तुरंत पुलिस को कॉल कर दिया। जब तक पुलिस डीडी के घर पहुंच रही थी तब तक डेविड घर की हर एक विंडो के पास जाके अंदर झांकने की कोशिश कर रहा था टू चेक अगर उसे डीडी या gypsy के बारे में कुछ भी पता चले तो। वो विंडोज़ में झांक रहा था और उसे तीन व्हील चेयर्स दिखी जो gypsy की ही थी।
और gypsy अपने व्हील चेयर के बिना कहीं जा ही नहीं सकती थी। तो ये व्हील चेयर देख के और गाड़ी पार्किंग लॉट में देखकर इन दोनों को अब बहुत ज़्यादा घबराहट होने लगी थी। नाउ जब पुलिस वहाँ आई तो उन्होंने घर के अंदर एंटर करा, लेकिन उन्हें कुछ भी अनयूजुअल नहीं दिखा। सारा सामान, तो सारा कीमती सामान भी अपनी अपनी जगह पर ही था। घर में बस gypsy और डीडी नहीं थे। लेकिन जब वो लोग डीडी के कमरे में गए तो जो उन्होंने देखा उसे देखकर सिर्फ पुलिस वालों के नहीं बल्कि इलाके में हर एक आदमी के होश उड़ गए थे। जब पुलिस ने उसके बेडरूम में एंट्री की तो डीडी बेड पर सोई हुई थी और उसकी पूरी बॉडी खून से लथपथ थी। ऐसा लग रहा था मानो किसी ने खून की बाल्टियां डाल दी हो उसके शरीर पर, but no, it was actually her own blood. किसी ने डीडी पर सत्रह बार चाकू से वार करके उसे मार दिया था। पुलिस डीडी का रूम चेक कर रही थी कि तभी उन्हें अचानक से दिमाग में ख्याल आया, gypsy कहाँ है? पूरा घर छानने पर भी उन्हें gypsy कहीं नहीं मिली। अब पुलिस हाई अलर्ट पर थी, क्योंकि जब कोई बच्चा किडनैप होता है तब पुलिस अपनी जांच पड़ताल तेज करती है। लेकिन जब विक्टिम एक इंटेलेक्चुअली एंड फिजिकली डिसेबल्ड इंसान हो तो पुलिस को और तेज़ी से काम करना पड़ता है। पहले तो पुलिस ने वो Facebook पोस्ट करने वाले का आईपी एड्रेस ढूंढा, जो कि था किसी निकोलस गोडे जॉन का, जो विस्कॉन्सिन यूएसए का रहने वाला था। पुलिस को कनेक्शन समझ ही नहीं आ रहा था। कोई इंसान जो Missouri के करीब 800 किलोमीटर दूर रहता है वो डीडी के Facebook पेज पे ऐसा पोस्ट क्यों करेगा? लेकिन पुलिस के पास और कोई लीड भी नहीं थी और gypsy को ढूंढना वॉज अ प्रायोरिटी। तो पुलिस Missouri से विस्कॉन्सिन चली गई इस आदमी को ढूंढने के लिए। और जब वो लोग निकोलस के घर पहुंचे तो उन्हें वहां शॉकिंगली gypsy भी मिली। Now they were very happy to see Gypsy, लेकिन कुछ अजीब सा था। Gypsy की बॉडी पे कोई खरोंच नहीं थी। Gypsy को देखकर ऐसा लग रहा था कि वो अपनी मर्जी से वहां रह रही है निकोलस के साथ। बट सिर्फ इतना ही नहीं, वो बिना किसी व्हील चेयर के, बिना किसी ऑक्सीजन टैंक के, बिना किसी फूड पाइप के बड़े ही आराम से चल पा रही थी, बोल पा रही थी, हंस पा रही थी। लेकिन जितना शॉक्ड पुलिस gypsy को देखकर थी, उसकी ये कंडीशन देखकर थी, उससे भी ज़्यादा शॉक्ड पुलिस होने वाले थे जब उन्होंने gypsy का इंटेरोगेशन करा। इंटेरोगेशन के बाद ये पता चला कि gypsy अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी बीमार थी ही नहीं। ना ही उसे लुकीमिया था, ना ही उसे अस्थमा था। यहाँ तक कि gypsy को तो अपनी असली उम्र भी नहीं पता थी। I know this thing कि ये सब कुछ आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, but let's start from the beginning. अभी तक तुम लोग को ये लग रहा होगा कि gypsy तो बचपन से बीमार थी, उसकी माँ उसका ध्यान रखती थी, उसको इतनी सारी बीमारियाँ थी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। Gypsy पैदा ही नॉर्मल हुई थी। उसकी मॉम डीडी को मंचौजन बाय प्रॉक्सी सिंड्रोम था। इस सिंड्रोम में एक इंसान अपने करीबी किसी इंसान को, स्पेशली बच्चे को या बूढ़े लोगों को जानबूझ के बीमार दिखाता है ताकि वो बाहर के लोगों से सिंपैथी और अटेंशन गेन कर सके, ताकि लोग इस आदमी को या फिर इन हर केस डीडी को, उसकी माँ को इंपॉर्टेंस दे सके, उसके बारे में बार बार पूछे। डीडी gypsy को बचपन से ही अलग अलग हॉस्पिटल्स लेके जाती थी और कहती थी इसे ये सारे सिम्टम्स हैं एंड I think मेरी बेटी बीमार है।
When in reality Gypsy को कभी कोई सिम्टम्स थे ही नहीं। एलिजेडली डीडी को नर्सिंग की नॉलेज थी और इस नॉलेज का फ़ायदा उठाते हुए वो डॉक्टर्स को वो सारे सिम्टम्स बताती जो स्पेसिफिक बीमारी में होते थे। वो इस हद तक चली जाती थी कि वो खुद अपनी बेटी को ऐसी मेडिसिन खिलाती जिससे gypsy को बीमारियों के सिम्टम्स आ जाएं। फॉर एग्जाम्पल, उसने gypsy के गम्स पे नमिंग क्रीम लगाई थी जिसकी वजह से gypsy बहुत ड्रूल कर रही थी। ऑब्वियसली क्योंकि उसका माउथ नम था तो वो वॉलंटियरली अपना मुंह बंद नहीं कर सकती थी, जिसकी वजह से उसके मुंह से थूक गिर रहा था। और डीडी ने डॉक्टर्स को ये कहा कि gypsy की सलाइवरी ग्लैंड्स काम नहीं कर रही हैं, उसे सर्जरी की ज़रूरत है। And the shocking part is कि ये सब कुछ काम भी करता था। डॉक्टर्स ने gypsy की सर्जरी करी भी थी। और ये तो सिर्फ एक एग्जाम्पल है कि डीडी किस हद तक जा सकती थी। नाउ तुम लोग ये सोच रहे होगे कि जब gypsy सच में बीमार नहीं थी तो ये लोग तो डॉक्टर पे जाते रहते थे, तो वहाँ स्कैन वगैरह भी होते होंगे, तो कभी किसी डॉक्टर को पता कैसे नहीं चला ये चीज़? किसी डॉक्टर ने डीडी को कभी रोका क्यों नहीं? पहली बात तो ये कि डीडी बहुत ज़्यादा स्मार्ट थी, लेकिन एक्चुअली वहाँ एक डॉक्टर था, उसकी पूरी जर्नी में एक डॉक्टर था जिसने अपने कलीग से ये कहा था कि डीडी ही अपनी बेटी को फेक बीमार कर रही है। लेकिन डीडी के पीछे इतने सारे लोगों का भरोसा था, इतने सारे एनजीओज का भरोसा था कि उस डॉक्टर को लगा कि अगर वो ये चीज़ पब्लिकली कह दे तो लोगों का उससे भरोसा उठ जाएगा, वो उस पर भरोसा नहीं करेंगे, वो उसके क्लिनिक में नहीं आएंगे और उसका पूरा धंधा बंद हो जाएगा। Which somewhere I feel he was right. और नई जगह मूव होने के बाद जब भी कोई डॉक्टर इनसे पूछता कि तुम्हारे, अगर तुम्हारी बेटी सिक है तो इसके पुराने मेडिकल रिपोर्ट्स कहाँ हैं, तो डीडी उनसे बोल देती कि हरिकेन कटरीना की वजह से हमारे सारे के सारे चीज़ें उड़ गई हैं या फिर फ्लड में कहीं चली गई हैं। When in reality Gypsy की कोई प्रॉपर मेडिकल रिकॉर्ड्स थे ही नहीं। काफ़ी सारे डॉक्टर्स पहले तो उसके ये एक्सट्रीम सिम्टम्स सुनकर और दूसरा फिजिकल अपीयरेंस देखकर भी डीडी से ज़्यादा पूछताछ नहीं करते थे और वो लोग चुपचाप उसकी माँ की बात मान लेते थे, क्योंकि ऑफकोर्स ये बात है, कोई माँ भला झूठ क्यों बोलेगी। और वो चुपचाप gypsy का इलाज करने लग जाते थे, या फिर अगर कोई भी डीडी पे शक करता तो डीडी डॉक्टर चेंज कर देती थी। डॉक्टर के विजिट के टाइम पर भी डीडी कभी भी gypsy को डॉक्टर से बात नहीं करने देती थी, ताकि गलती से भी gypsy कोई ऐसी बात ना बोल दे या फिर सच ना बोल दे जिससे डॉक्टर्स को सारी बातें पता चल जाए। वो gypsy को ये बोलती कि अगर तुम कुछ नहीं बोलोगी, मेरी बस बात मानोगी, तो मैं तुम्हें मूवीज़ पे ले जाऊंगी, तुम्हारे लिए टॉयज़ लेके आऊंगी, तुम्हें खेलने दूंगी। And Gypsy was a kid, तो वो इन सारी बातों के लिए मान भी जाती थी और उसे ये लगता था कि मेरी माँ सच ही बोल रही होगी। डीडी ने gypsy के लिए एक ऐसी दुनिया बना रखी थी जिसमें उसकी माँ डीडी उसके लिए एक हीरो थी, एंड the reality was कि उसकी बेटी बहुत ज़्यादा सिक है। Gypsy बहुत ही ज़्यादा सिक थी इस रियलिटी में, और क्योंकि वो बार बार ये चीज़ें अपनी माँ से सुनती थी, डॉक्टर से सुनती थी, वो बार बार हॉस्पिटल भी जा रही थी, तो उसे इस बात पे बिलीव भी हो गया कि मैं सच में सिक हूँ। Gypsy को कभी कुछ और अलग फील होता भी कैसे, डीडी ने उसे अपनी पूरी ज़िंदगी में बस आइसोलेट करके रखा था। सेकेंड ग्रेड में ही gypsy को उसकी माँ ने खुद स्कूल से निकाल दिया था ताकि gypsy के कभी भी दोस्त ही ना बने और वो कभी किसी से कुछ शेयर ना कर पाए। वो जहाँ भी जाती डीडी हमेशा उसके साथ ही रहती।
Gypsy क्या पहनेगी, वो क्या खाएगी, क्या करेगी, किससे मिलेगी, वो सब डीडी से ही डिसाइड होता था। यहाँ तक कि हर रोज़ वो gypsy का हेड शेव करती ताकि लोगों को ऐसा लगे कि इसकी कैंसर की ट्रीटमेंट चल रही है और इसी वजह से उसके बाल झड़ गए हैं। और जब gypsy उससे पूछती कि तुम ये क्यों कर रही हो माँ, तो वो उससे कहती वैसे भी तुम्हारे बाल झड़ने ही वाले हैं कैंसर ट्रीटमेंट की वजह से, तो अभी ही शेव कर देते हैं। Can you guys imagine the level of manipulation this mother did to her child. लेकिन अगेन जैसे ही gypsy धीरे धीरे करके बड़ी हो रही थी, उसे ये चीज़ रियलाइज हुई कि शायद शायद मैं अपने उम्र के नॉर्मल बच्चों जैसे ही हूँ। वो दोस्त बनाना चाहती थी, वो बाहर घूमना चाहती थी, उसे लड़कों की तरफ अट्रैक्शन भी था। और ऐसा भी नहीं था कि gypsy ने कभी भागने की कोशिश नहीं करी थी। वो तीन चार बार घर से भाग चुकी थी, लेकिन हर बार डीडी ने उसे ढूंढ लिया था। वो उसे हैंड कफ्स में बांधे रखती थी दो दो हफ्तों तक, और इस पूरे टाइम तक वो उसे खाना नहीं देती थी। डीडी gypsy को मैनिपुलेट करती और gypsy मान भी गई थी, until she met Nick. Now if you guys remember that Facebook वाला गाय जो कि विस्कॉन्सिन में रहता था, उसका नाम था निक या फिर निकोलस। निकोलस के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो नहीं है, लेकिन इतनी चीज़ क्लियर है कि उसे मेंटल इलनेस थी और निक का पास्ट क्रिमिनल रिकॉर्ड भी रह चुका था पहले। नाउ निक या फिर निकोलस और gypsy एक डेटिंग वेबसाइट पे मिले थे और वो पहले फ्रेंड्स जैसे ही बात कर रहे थे, लेकिन बात करते करते दो हफ्तों में ये बात से उन्हें प्यार हो गया। दोनों के दोनों एक दूसरे को अपना सोलमेट मान चुके थे। निकोलस ने तो ये तक सोच लिया था कि वो Missouri शिफ्ट हो जाएगा, वहाँ एक जॉब ढूंढेगा, एक घर खरीदेगा और फिर gypsy से शादी कर लेगा। You know he was planning all those thing जो आजकल के आजकल के लवर्स करते हैं। <laughs> यहाँ तक कि दोनों ने अपने बच्चों के नाम भी डिसाइड कर दिए थे। ये सब कुछ मैं तुम लोग को इसलिए बता रहा हूँ ताकि तुम्हें ये रियलाइज हो जाए कि दोनों एक दूसरे के लिए कितने ज़्यादा सीरियस थे, इन दोनों की फीलिंग्स एक दूसरे के लिए कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी। और ऐसा भी नहीं था कि gypsy निकोलस को अपने बारे में कैटफिश कर रही थी, उसने निकोलस को अपने बारे में सब कुछ बता रखा था कि कैसे डीडी उसे ट्रीट करती है, कैसे डीडी उसे घर से बाहर नहीं जाने देती और कैसे डीडी पूरी दुनिया को बेवकूफ़ बना रही थी। gypsy निकोलस को लेकर सीरियस थी। इतने सालों में पहली बार उसे किसी से प्यार हुआ था। अब वो अपना रिलेशनशिप और छुपा के नहीं रखना चाहती थी। सबसे पहले उसने आलिया को निकोलस के बारे में बताया। उसने आलिया को सारे चैट्स दिखाए। आलिया को निकोलस के बातें थोड़ी वियर्ड लगती थी क्योंकि वो बहुत एग्रेसिव तरीके से बात करता था। उसने gypsy को वार्न भी किया था कि निकोलस से दूर ही रहे, but I guess Gypsy was in love and प्यार अंधा होता है। पर फिर gypsy और निकोलस ने ये प्लान बनाया कि वो Missouri आएगा और डीडी और gypsy से वहाँ एक लोकल थिएटर में एज अ स्ट्रेंजर मिलेगा। Again if you guys remember, DD और gypsy एक मूवी देखने के लिए गए थे। gypsy को लगा था कि ऐसे मिलने से डीडी को लगेगा कि वो और निकोलस एक दूसरे को नहीं जानते। डीडी को निकोलस पसंद आ जाएगा एंड फाइनली वो डीडी को सब कुछ बता देगी।
और ऐसा ही हुआ था 2015 में निकोलस Missouri आया था। वहाँ के एक थिएटर में डीडी और Gypsy सिंडरेला देख रहे थे। Gypsy ने बाथरूम का बहाना किया और चुपके से वो निकोलस से मिल रही थी, पर डीडी ने उन दोनों को पकड़ लिया और Gypsy को धमकी दी कि वो आज के बाद निकोलस से कभी ना मिले। सो Gypsy थॉट कि शायद से पहली बारी मेरी माँ जब निकोलस से मिलेगी तो उसके चार्म से वो इम्प्रेस हो जाएगी और मुझे उसके साथ जाने देगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ क्योंकि Dee Dee was not gonna sway. पर इस इंसिडेंट के बाद से डीडी का बर्ताव Gypsy के लिए बिल्कुल ही चेंज हो गया था और Gypsy के लिए अब उसकी माँ के साथ रहना, उसकी लाइफ में रहना बिल्कुल ही मुश्किल हो गया था। वो अब और ज़्यादा निकोलस से दूर नहीं रहना चाहती थी, तो इसीलिए Gypsy ने निकोलस के साथ मिलकर अपनी माँ को डीडी को मारने का एक प्लान बनाया। Gypsy ने निकोलस के लिए विस्कॉन्सिन से Missouri की बस टिकट खरीदी 9 तारीख की। साथ ही उसने निकोलस को डीडी के बेडरूम की वीडियो बनाकर भी भेजी थी ताकि वो डीडी के बेडरूम से फेमिलियर हो जाए और जब वो घर पे आए तो उसे डीडी तक पहुंचने में आसानी हो। 9 तारीख को मूवी और मैनिक्योर के बाद जब डीडी सो रही थी तब Gypsy ने घर का दरवाज़ा खोलकर निकोलस को घर के अंदर एंट्री दी। उसने निकोलस को टेप, चाकू एंड ग्लव्स भी दिए। निकोलस डीडी के बेडरूम में गया और 17 बार डीडी के चाकू मारकर उसने उसका मर्डर कर दिया था। जब ये सब कुछ हो रहा था तो Gypsy अपने रूम के बाथरूम में कान बंद करके बैठी थी ताकि वो अपनी मॉम की चीखें ना सुन पाए। मर्डर के बाद वो दोनों एक होटल में रुके। 2 दिन तक उन्होंने वहाँ पिज्ज़ा खाया, टाइम पास किया और फिर वो लोग विस्कॉन्सिन चले गए जहाँ निकोलस का घर था। 14 जून को Gypsy ने ही डीडी के Facebook अकाउंट पे वो पोस्ट डाला था। जब ये बात बाहर आई तब लोग शॉक थे क्योंकि डीडी ने ना सिर्फ Gypsy को बट उसके friends, families, NGOs, government, health officials, police और उनके पूरे के पूरे नेबरहुड को धोखा दिया था। Gypsy और निकोलस दोनों को जेल हुई और जेल में रहने के बाद Gypsy आयरॉनिकली और हेल्दी होती जा रही थी। वो बहुत बेटर दिख रही थी फिजिकली एंड मेंटली भी। इवन Gypsy ने खुद से ये कहा था कि मैं जेल आने के बाद पहली बार, फर्स्ट टाइम इन लाइफ, उसे ये चीज़ पता चली थी कि फ्रीडम क्या होती है। जेल में रहकर कम से कम वो अपनी ज़िंदगी के हिसाब से तो रह सकती थी। हाँ, वो ये ज़रूर रिग्रेट कर रही थी कि उसके हाथों उसकी मॉम का मर्डर हुआ था, लेकिन उसे और कोई रास्ता नज़र भी नहीं आ रहा था डीडी के चुंगल से बाहर आने का। I don't support her, but मैं ये समझ सकता हूँ कि उसने किस थॉट प्रोसेस में ये कदम उठाया होगा। उसके ना तो कोई फ्रेंड्स थे, ना उसका कोई सपोर्ट सिस्टम था जो उसको समझ सके, ना ही उसे कोई समझाने वाला था कि क्या सही है क्या गलत। तो उसे जो भी उस टाइम पर सही लगा उसने वो कर दिया। इनफैक्ट जब डीडी मरी तो उसके अपने फादर को भी बुरा नहीं लगा जब उसकी बेटी मरी। उन्होंने डीडी के फ्यूनरल करने से मना कर दिया और जब उन्हें पता चला कि वो उनकी पोती के साथ क्या कर रहे थे तब उन्होंने उसकी एशेस, अपनी बेटी की एशेस फ्लश में बहा दी। That should tell you how Dee Dee actually was to her own family also. Nicholas को उम्र कैद की सज़ा हुई बट आज भी वो यही कहता है कि उसने जो भी किया था Gypsy के लिए किया था। वो नहीं चाहता था कि Gypsy को कभी भी कोई हर्ट करे और उसे नहीं लगता था कि वो Gypsy के अलावा किसी और से कभी प्यार कर पाएगा। Gypsy के साथ बिताए सभी पल उसकी ज़िंदगी के आज तक के सबसे खास पल थे। बट ऑलमोस्ट आठ साल की सज़ा काटने के बाद दिसंबर 2023 में Gypsy फाइनली जेल से रिहा हो गई थी। जेल के बाहर आकर उसका इंतज़ार कर रहे थे उसके डैड रॉड, उसकी स्टेप मदर क्रिस्टी और एक शख्स 37 साल का रायन स्कॉट एंडरसन, जो लुइजियाना में एज अ टीचर काम कर रहा था। अब ये रायन आदमी कौन आ गया अचानक से, टीचर कौन आ गया अचानक से, है ना? वेल, रायन Gypsy का पति था। अगेन एलिजेडली रायन ने Gypsy को 2020 में जेल के अंदर एक लेटर लिख के भेजा था, जिसके बाद उन दोनों में बातचीत चालू हो गई थी और दोनों ने जेल में ही 27 जून 2022 को शादी भी कर ली थी। Now just so that you know her age, जब Gypsy जेल से बाहर आई तो वो 32 साल की थी। जेल से बाहर आने के बाद Gypsy जैसे दुनिया को पहली बार एक्चुअली में देख रही थी। उसके लिए सब कुछ नया था, सब कुछ एक्साइटिंग था, चाहे वो फिर सोशल मीडिया हो या फिर मॉल्स में शॉपिंग करना या फिर अपने चाहने वालों के साथ या फिर अपनी फैमिली के साथ क्रिसमस मनाना। Gypsy ने Instagram अकाउंट बनाया और उसने फर्स्ट सेल्फी पोस्ट करी जिसका कैप्शन था first selfie of freedom. Overnight जैसे Gypsy एक सोशल मीडिया स्टार बन गई थी। आज की डेट में उसके करीब 8 मिलियन फॉलोअर्स हैं और उसके ये फॉलोअर्स दो हिस्सों में डिवाइडेड हैं। कुछ लोग जो ये कह रहे हैं कि Gypsy गलत है और उसे ये फेम और रिकग्निशन नहीं मिलना चाहिए, और दूसरे लोग वो हैं, काफ़ी सारे लोग एक्चुअली जो उसके सपोर्ट करते हैं। कुछ लोग जो Gypsy के खिलाफ हैं वो ये भी कह रहे हैं कि जब Gypsy बाहर आ गई तो निकोलस को भी बाहर आ जाना चाहिए था। I don't know what is right और रॉन्ग है, क्योंकि निकोलस ने एक्चुअली उसकी मॉम का मर्डर करा था and Gypsy was the one जिसने प्लान बनाया था। So do let me know कि तुम लोग इस बारे में क्या सोचते हो, because I genuinely don't know what to say over here. According to me Gypsy के साथ जो कुछ भी हुआ वो किसी टॉर्चर से कम नहीं था, और न जाने अगर ये सब कुछ ना हुआ होता, Gypsy अगर ऐसे रेबल नहीं करती, निकोलस से बात नहीं करती और डीडी का मर्डर नहीं होता, तो पता नहीं कितने और साल Gypsy के साथ और क्या क्या करती डीडी। लेकिन अगेन मैं ये चीज़ नहीं कह रहा हूँ कि Gypsy का तरीका सही था, वो तरीका ऑब्वियसली गलत था, लेकिन अब जो हो चुका है वो हो चुका है। उसने अपनी गलती की सज़ा भुगत ली है और उसे ये चीज़ भी रियलाइज़ हो चुकी है कि उसने एक क्राइम कमिट करा था, और अब वो सोशल मीडिया के ज़रिए मंचौसन बाय प्रॉक्सी सिंड्रोम के बारे में अवेयरनेस फैलाना चाहती है, ताकि किसी और बच्चे की ज़िंदगी gypsy rose जैसी ना हो, ताकि दुनिया के किसी भी कोने में, दुनिया के किसी भी देश में डीडी जैसी ऐसी माँ ना हो जो अपने बच्चों के साथ ऐसी ज़्यादती करे। And with that Gypsy Rose का केस यहीं पे समाप्त होता है। अगेन ये वीडियो नॉर्मली 20 मिनट से थोड़ी ज़्यादा लंबी है, so hope that you guys understood everything. And for real do let me know कि तुम लोगों का इस बारे में क्या ख्याल है। एक मर्डरर अब एक Instagram पे एक इन्फ्लुएंसर है, 8 मिलियन फॉलोअर्स कुछ ज़्यादा ही होते हैं आजकल की दुनिया में। So yeah let me know your opinion on that. But with that I hope that you guys are happy, I hope that you guys are healthy. Please keep your loved ones very close to you guys, and I will see you very, very soon. Bye bye.